साथियों, देव भूमी के प्रती असीम सद्धा रखते हुए, यहां की असीम संभावना उपर विश्वास करते हुए, आज उत्राघंड की सरकार यहां विकास के महा यग्य से जुड़ी है, पूरी ताकत से जुड़ी है, चार धाम सडक परी योजना पर तेज़ी से काम हो रहा है, चारो धाम हाइवे से जुड़ रहे हैं, बविश्य में यहां केजार नाजी तक सरद्धालू के वल कार के जरी आ सके, इससे जुड़ी प्रक्रिया भी सुरू हो गई है, यहां पांस में हो पवित्र हैमकुन साहब जी है, हैमकुन साहब जी के दर्शन आसान हो इसके लिए, वहां भी रॉप्वे बनाने की दिशा में काम तैयारिया चल रही है, इसके अलाबा रिजिकेश और कन प्रया को रेल से भी जोड़ने का प्रयास हो रहा है, अभी मुक्हिमंती ची कहते थे, पाड़ के लोगों को तो रेल देखना भी दुश्कर होता है, अब रेल पहुंच रही है, दिल्ली देहरादुन हाइवे ये बनने के बाद देहरादुन से दिल्ली आने वालों के लिए समय और कम हो जाने वाला है, इस सब कामों को, उत्राखन को, उत्राखन के परियटन को बहुत बड़ा लाब मिलने वाला है, और मेरे शब्द उत्राखन के लोग लिख करके रखे, जिस तेजगती से इंफ्रस्ट्रक्टर बन रहा है, पिछले सो साल में जितने यात्री हां आये हैं न, आने वाले दस साल में उससे भी जादा आने वाले हैं, आप कल्पना कर सकते हैं, यहां की अर्थ बबस्ता को कितनी बड़ी ताकत मिलने वाली हैं, इकीसवी सताथी का यह तीसरा दसक, यह उत्तरा खंड का दसक है, मेरे शब्द लिख के रखिये, मैं पवित्र धरती पर से बोल रहा हूं, हाल के दिनों में हमने सभी ने देखा है कि किस किस तरह चार धाम याता आने वाले सरथ धालों की संख्या लगातार रेकॉर्ड तोड रही हैं, और यह कोविड न होता तो न जाने यह संख्या कहां से कहां पहुँच गई होती हैं, उत्राखंड में मुझे यह भी बहुत खुशी हो रही है, खास करी मेरी माताएं बहने और पहाण में तो माताओं बहनों की ताकत का एक अलग ही सामर्थ होता है, जिस प्रकार से उत्राखंड के छोटे-छोटे स्तानों पर प्रकृति की गोध में होमस्टे का नेटवर्ग बन रहा है, सेंकड़ो होमस्टे बन रहे हैं, माताएं बहने और लोग भी जयात्री आते हैं, बेबी होमस्टे को पसंद करने लगे हैं, रोजगार भी मिलने वाला है, स्वाभी मान से जीने का आउसर भी मिलने वाला है, यहां की सरकार जिस तरह विकांस के कारियों में जुटी है, इसका और एक लाग हुआ है, यहां गौना तो हमेशा दूनते थे, पहाड का पानी और पहाड की जवानी कभी पहाड के काम आती नहीं, मैंने इस बात को बदला है, अब पानी भी पहाड को काम आएगा, जवानी भी पहाड को काम आएगी, पलायन रुकना है एक के बाद एक जो निर्णे हो रहे हैं पलायन रुकना है मान के चलिए सात्यों मेरे नवजवान दोस्तों ये दसक आपका है उत्तरा खंड का है उजवल भविश्य का है